उत्तर प्रदेश के गाजयाबाद में कुछ गुंडों ने एक पत्रकार को गोली मार दी घटना 20 जुलाई की रात को विजयनगर इलाखे में हुई पत्रकार के पहचान विक्रम जोशी के रूप में हुई है और जानकारी के अनुसार कुछ लोग उनकी भांजी को परिशान कर रहे थे उन्होंने पुलीस में यौन शोशन की शिकायत की थी इसके बाद ही उन पर हमला किया गया हाला कि ये साफ नहीं हो पाया है कि हमले का यौन शोशन के मामले से कोई कनेक्शन है या नहीं पुलीस ने इस मामले में पाच लोगों को किरफ़तार करने की जानगारी दे दी है इंडिया तुडे की खबर के अनुसार 20 जुलाई की रात को विक्रम अपनी दो बेटियों के साथ मोटर साइकल से जा रहे थे रास्ते में कुछ लोगों ने उन्हें घेल लिया और मार पीट करने लगे बाद पर उन्हें विक्रम को गोली मार दी मौके पर लगे CCTV कैमरे में हमले और गोली मारने की घटा रिकॉर्ड हो गई है तागे पास आती है वो लोगों से मदद मांगती हुई दिखाई देती है विक्रम को गाजियबाद के या शोदा स्पताल में ले जाया गया उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है गवर है कि गोली उनके सिर में लगी है विक्रम के परिवार का आरोप है कि हमला यौन शोशन की शिकायत की चलते ही किया गया है विक्रम के भाई अनिकेद ने कहा कि कुछ दिन पहले उनकी भाणजी को कुछ लड़के परेशान कर रहे थे विक्रम ने विजैनगर थाने में मामला दर्ज करवाया था लेकिन मामले में अभी तख कोई भी गिरफ्तारी नहीं हुई है अनिकेत का आरोप है कि यॉन्शोषन के आरोप्यों ने ही उनके भाई पर हमला किया है वहीं गाजयबाद SSP कलानदी ने थानी ने बताया कि पत्रिकार पर हमले के मामले में पाच लोगों को गिरफतार किया गया है नमस्कार अदाप, मेरा नाम है सरवत, आप देख रहे हैं दी ललन टॉप ये वीडियो फेस्बुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पीज को लाइक करिए यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दीजे ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसका notification आप तक सबसे पहले बहुचे शुक्रिया और आसान भाषा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा notification बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही Google Play Store पर जाईए और दी ललन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए